आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं prime TV. इस वक्त की बड़ी खबरों से शुरुआत करते हैं, जहां यूपी में बीस फरवरी को तीसरे चरण का चुनाव होना है, जिसको लेकर पार्टियां लगातार जनसंपर्क कर रही हैं। लेकिन तीसरे चरण के साथ साथ भाजपा चौथे चरण की भी अब तैयारियों में जुट गई है। इसी कड़ी में पीएम नरेंद्र मोदी आज भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में चुनावी माहौल बनाने के लिए फतेहपुर में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। इस जनसभा में जिले की छह, बांदा की चार और रायबरेली की एक विधानसभा क्षेत्र में लोग शामिल होंगे। साथ ही वर्चुअल तौर पर झांसी, ललितपुर, हमीरपुर व महोबा के लोग भी जुटेंगे। तो आपको बता दें कि बीस फरवरी को यूपी में दूसरे चरण के मतदान होंगे, साथ ही जिसके बाद चौथे चरण के मतदान की शुरुआत हो जाएगी, जिसको लेकर लगातार सभी पार्टियां अपना वोट बैंक बढ़ाने के लिए जनसंपर्क और रैलियां कर रही हैं और जनता को अपने पक्ष में लाने के लिए कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। लगातार तीसरे चरण के मतदान को लेकर सभी पार्टियां जनसंपर्क और रैलियां करके लोगों को संबोधित करके जनता को अपने खेमे में लाने के लिए सारी कोशिशें कर रही है, जिसके साथ ही भाजपा ने चौथे चरण की भी तैयारियां शुरू कर दी है। इसी कड़ी में आज पीएम मोदी फतेहपुर जाएंगे, जहां लोगों से वो जनसंपर्क करेंगे। साथ ही वर्चुअली तौर पर जनपद के अगल बगल जितने भी जनपद हैं, झांसी, ललितपुर, हमीरपुर व महोबा के लोग भी इस रैली से वर्चुअली माध्यम से जुड़ेंगे। तो आपको बता दें कि लगातार लगातार सभी पार्टियां अपना जनाधार बढ़ाने के लिए, अपना वोट बैंक बढ़ाने के लिए अलग अलग जगह जाके जनसंपर्क कर रहे हैं, फिर चाहे वो भाजपा हो, चाहे वो सपा हो, फिर चाहे वो बसपा ही क्यों ना हो। दो हज़ार बाईस के चुनावों को लेकर लगातार पार्टी अपना जनाधार बढ़ाने में जुट गई है और यूपी में दो चरणों के मतदान समाप्त हो चुके हैं और सभी पार्टी अब तीसरे चरण को लेकर एक्टिव हो चुकी है। तीसरे चरण में सोलह जिलों में मतदान होंगे, जिसके बाद चौथे चरण के मतदान होंगे, जिसको लेकर भाजपा के नेता लगातार जनसंपर्क करके लोगों को साधने की कोशिश कर रहे हैं और भाजपा सरकार लगातार अपनी उपलब्धियां भी लोगों के बीच जाकर गिना रही है। इसी कड़ी में आज नरेंद्र मोदी फतेहपुर में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। इस सभा में जिले की छह, बांदा की चार और रायबरेली के एक विधानसभा क्षेत्र के लोग भी शामिल होंगे। साथ ही वर्चुअली तौर पर झांसी, ललितपुर, हमीरपुर व महोबा के लोग भी जुड़ेंगे। तो इस रैली का ये साफ संदेश समझ में आ रहा है कि नरेंद्र मोदी तीसरे चरण के साथ साथ चौथे चरण की भी तैयारी कर रहे हैं।
क्योंकि तीसरे चरण की जिन सीटों पर मतदान बीस को होने हैं वो भी जनपद इस रैली का हिस्सा बनेंगे, फिर चाहे वो वर्चुअली माध्यम से जुड़े या फिर लोग स्वयं उस रैली का हिस्सा बने। तो यूपी में जैसे जैसे चुनाव के चरण बढ़ते जा रहे हैं, चुनावी बिसातें भी तेजी से बिछती हुई नजर आ रही हैं और सभी पार्टियों के नेता जनता को अपने खेमे में लाने का कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाह रहे हैं। यही वजह है कि लगातार सभी पार्टियां चुनावी मैदान में उतरकर अपना दमखम दिखा रही हैं, फिर चाहे वो भाजपा के सीएम योगी हो, पीएम मोदी हो, लगातार ये लोगों के बीच जाकर भाजपा सरकार की उपलब्धियां गिना रही है, बीते पांच सालों के काम भी गिना रही है। इस खबर पर हमारे साथ हमारे संवाददाता अमरदीप त्रिपाठी जुड़ चुके हैं। जी अमरदीप जी, अभी तक क्या कुछ अपडेट है आपके पास? मोदी जी कब तक पहुंच सकते हैं फतेहपुर?
देखिए, ऐसा है कि।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का आगमन हो रहा है और यहाँ पर तेईस फरवरी को होने वाले चौथे चरण के मतदान की तैयारियां भी पूरी तरीके से लगभग दिखाई पड़ रही हैं और पूरी तरीके से सियासी चुनाव की सियासी तपिश जोरों पर है। और रही बात यह कि अगर प्रधानमंत्री मोदी जी के आगमन की अगर हम बात करें तो लगभग ये दोपहर तीन बजे के बाद, क्योंकि बताया जा रहा है कि पहले वो भाटिंडा जाएंगे, भाटिंडा से वो लखनऊ आएंगे और लखनऊ से आने के बाद वो सीधे फतेहपुर आएंगे। तो अभी तक तो यही है, उनके आने की सूचना है कि लगभग तीन बजे के बाद ही वो फतेहपुर जनपद में उनका जो है हेलीकॉप्टर उतर सकता है। और रही बात यह कि चुनाव व्यवस्थाओं को लेकर के, तो जो चौथे चरण का चुनाव यहाँ तेईस फरवरी को होना है और बीस फरवरी को होने वाले तीसरे मतदान की तैयारियां भी जोरों पर हैं। तो इस तरीके से भाजपा पूरी तरीके से चुनाव कराने की तैयारी पे जुटी हुई है और एक बार वो फिर से प्रदेश में सरकार बनाने की जो है लिए जो है तत्पर है। जी
जी अमरदीप जी, मतलब इस रैली के माध्यम से मोदी चौथे चरण के साथ साथ तीसरे चरण की भी जनता को अपने खेमे में लाने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं।
जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि मोदी जी या भाजपा के जितने भी बड़े दिग्गज नेता हैं वो सब तीसरे चरण के चुनाव के साथ साथ चौथे चरण के चुनाव की तैयारी भी कर रहे हैं। और चौथे चरण के साथ में इसके बाद अगर ये देखा जाए अप्रत्यक्ष रूप से तो पांचवें चरण की भी चुनाव की तैयारियां भी कहीं ना कहीं से दिखाई पड़ रही हैं। और रही बात यह कि आज जो मोदी जी की जो जनसभा होनी है फतेहपुर जनपद में, वहां पर जो है फतेहपुर की छह विधानसभा सीटें हैं और बांदा की चार हैं और रायबरेली की एक सरेनी विधानसभा की सीटें हैं, जिनको प्रधानमंत्री मोदी जी संबोधित करेंगे। जी
मोदी जी के आगमन को लेकर प्रशासन ने क्या कुछ तैयारियां कर रखी हैं?
देखिए, मोदी जी के आगमन को लेकर के प्रशासन इस, इस तरीके से पूरी तरीके से चाक चौबंद है। जहां पर बताया जा रहा है कि इनकी सुरक्षा व्यवस्था की अगर हम बात करें तो छह एस पी लगे हुए हैं, आठ एडिशनल एस पी लगे हुए हैं, सत्ताईस सी ओ हैं, अस्सी इंस्पेक्टर हैं, दो सौ नब्बे एस आई हैं और बारह सौ पचास हेड कांस्टेबल हैं, तीन सौ महिला आरक्षी हैं और छह कंपनी पी ए सी। और इसके बाद जहां जनसभा आयोजित की जाएगी उस फील्ड को एन एस जी कमांडो ने अपने अपने जो है पूरे उसमें जो है ले लिया है, कब्जे में ले लिया है, ताकि वहां पर कोई भी परिंदा पर न मार सके, कोई अपनी घटना न हो। इसलिए पूरी तरीके से यहाँ प्रशासन, शासन और प्रशासन प्रधानमंत्री मोदी जी की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पूरी तरीके से सजग है। जी
जी, फतेहपुर में अब जैसे आज पीएम मोदी जा रहे हैं, अभी तक और कौन कौन से नेता फतेहपुर में अपना चुनावी जनसभा या रैली करने अब तक आ चुके हैं?
देखिए, अभी तक तो कोई बड़ा नेता तो नहीं आया है। हाँ, अगर दूसरे पार्टियों की बात करें तो अभी दो दिन पहले सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने अपनी एक रैली को संबोधन किया था। इसके पहले तो एक और अभी तक कोई इतना बड़ा नेता नहीं आया है, पर इतना जरूर है कि चौथा चरण जो जो चुनाव होना है वो तेईस फरवरी को, तो अभी आज सत्रह तारीख है, पांच दिन बकाया है, तो हो सकता है कि पांच दिन के दौरान कोई ना कोई बड़ा नेता आकर के दूसरे पक्ष के दूसरे पक्ष के प्रत्याशियों के समर्थन में जरूर कोई रैली का आयोजन किया जा सकता है। जी।
अमरदीप जी, लगातार आप जाके जनता के बीच से जनता की राय जान रहे हैं, तो फतेहपुर की जनता का रुझान किस तरफ ज्यादा जाता हुआ दिखाई दे रहा है?
ये बड़ा अच्छा सवाल किया है आपने कि फतेहपुर की जनता का किसे चाहती है। फतेहपुर जनता पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो आपको बता दें कि वोटर अब इस समय जो पिछली परिस्थितियां जो पैदा हुई या जो भी कहते हैं कि कमियां दिखाई पड़ी, उनको लेकर के जब फतेहपुर की जनता इस समय पूरी तरीके से साइलेंट मोड पर है, क्योंकि कहा जाता है कि जो राजनीति के जो समीकरण होते हैं वो रातों रात बदलते हैं, पर अगर हम प्रत्याशियों की बात करें तो सारे प्रत्याशी अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। जी।
धन्यवाद अमरदीप जी इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हम आपको बता दें कि लगातार भाजपा सरकार तीसरे चरण के साथ साथ चौथे चरण के भी मतदान को अपने मतदाताओं को अपने पक्ष में लाने के लिए कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। इसी कड़ी में आज भाजपा के बड़े बड़े दिग्गज नेता फतेहपुर जाएंगे और साथ ही ये भी खबर सामने आ रही है कि फतेहपुर में पीएम मोदी के साथ साथ सीएम योगी भी मौजूद रहेंगे और लगातार वो जनता को साधने के लिए ये पूरी रैलियां और जनसंपर्क कर रहे हैं और जनता को अपने खेमे में लाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनावों के शुरुआती दो चरणों के बाद अब तीसरे चरण के मतदान की बारी है। तीसरे चरण का चुनाव सूबे की सत्ता की दशा और दिशा तय करने वाला माना जा रहा है। पश्चिमी यूपी के दो चरणों में कुल एक सौ तेरह सीटों पर अब चुनाव खत्म हो चुके हैं, जबकि तीसरे चरण के सोलह जिलों में बीस फरवरी यानी रविवार को यादव बेल्ट और बुंदेलखंड के इलाके की सीटों पर वोटिंग होनी है। इसी कड़ी में आज कानपुर देहात में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और सीएम योगी आदित्यनाथ आज जनसभा को संबोधित करेंगे। तो आपको बता दें कि यूपी में तीसरे चरण का मतदान जो है वो बीस फरवरी को होना है, जिसको लेकर सभी पार्टियां लगातार जनसंपर्क और रैलियां करके लोगों को संबोधित कर रही हैं और जनता को अपने पक्ष में लाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। इसी कड़ी में आज कानपुर देहात में सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह अलग अलग जगहों पर जाकर जनसभा को संबोधित करेंगे।
तो आपको बताते चले कि लगातार प्रदेश में चुनावी माहौल गर्म होता जा रहा है। जैसे जैसे चुनावों की तारीखें नजदीक आ रही हैं, सभी पार्टियां लगातार रैलियों और जनसंपर्क भी जोरों से कर रही है और कोई भी कोर कसर इस चुनाव को जीतने में नहीं छोड़ना चाहती है। यही वजह है कि भाजपा के दिग्गज लगातार प्रदेश के अलग अलग जगहों पर जाकर, अलग अलग जनपदों में जाकर जनसंपर्क और रैलियां कर रहे हैं। इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए कानपुर देहात से हमारे संवाददाता अभय जुड़ चुके हैं। जी अभय जी, क्या कुछ अपडेट है आपके पास? कब तक नेताओं की कानपुर देहात पहुंचने की उम्मीद है?
पहुंच रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ करीब तीन बजकर चालीस मिनट पर सिकंदरा विधानसभा के राजपुर विद्यालय में आज पहुंचेंगे और एक बड़ी जनसभा का संबोधित करेंगे। वहीं सिकंदरा विधानसभा की बात करें तो भीम आर्मी पार्टी के चीफ कहें चंद्रशेखर रावण, वो भी सिकंदरा विधानसभा में आज अपने प्रत्याशी को जिताने के लिए एक भारी जनसमूह को संबोधित करने वाले हैं। वहीं स्मृति ईरानी की बात करें तो अकबरपुर रनिया विधानसभा से प्रत्याशी प्रतिभा शुक्ला के समर्थन में स्मृति ईरानी एक जनसभा को भी संबोधित करेंगी और इसके बाद वहां पर एक बड़ा रोड शो भी स्मृति ईरानी आज कानपुर देहात में करने वाली है। दूसरा प्रदेश अध्यक्ष की बात करें तो भोगनीपुर विधानसभा में आज स्वतंत्र देव सिंह एक बड़ी जनसभा को वहां पर संबोधित करने वाले हैं। लगातार पार्टियों के जो दिग्गज नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो अब जो कानपुर देहात में लगातार जो दौरा है वो उनका चलता नजर आ रहा है।
तो आपको क्या लगता है कि लगातार जिस तरह से सभी पार्टियों के नेता कानपुर देहात में अब जुट रहे हैं, क्या इससे सियासी समीकरण बिगड़ने के कुछ नतीजे निकलेंगे?
बिल्कुल, कहीं ना कहीं समीकरण की बात करें तो कानपुर देहात की जो चारों विधानसभा है, चारों विधानसभाओं में अलग अलग इस बार जो प्रत्याशी उतारे गए हैं, कई विधायकों की टिकट जो थी वो भी काटी गई है। रसूलाबाद विधानसभा की बात करें तो वहां के जो पूर्व विधायक थी उनकी टिकट काट दी गई। इसके अलावा तीनों विधानसभाओं के जो प्रत्याशी थे उनको स्थगित किया गया, उनको वही टिकट दी गई दोबारा से। सिकंदरा विधानसभा का जो समीकरण है उसमें पाल बहुमूल्य वोट अधिक है और कटिहार का वोट अधिक है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी अजीत पाल को बनाया था, पूर्व में मंत्री भी रहे, लेकिन वहां पर शुभम पाल ने निर्दलीय पर्चा भरने के बाद एक बार अजीत पाल की जो समर्थन था, जो दिक्कतें थी वो बढ़ा दी है। इसलिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज एक बड़े समूह को संबोधित करने के लिए सिकंदरा विधानसभा में पहुंचेंगे।
जी, जैसे जैसे जनपद में बड़े नेताओं का जमावड़ा लग रहा है, इसको लेकर प्रशासन ने क्या कुछ तैयारियां कर रखी हैं?
बिल्कुल, बता दें प्रशासन एक पैर पे खड़ा नजर आ रहा है, क्योंकि लगातार जो चुनाव के दौरे हैं वो कई नेता एक बार एक ही दिन में जब जनपद में आते हैं तो प्रशासन को कहीं ना कहीं दिक्कतों का भी सामना करना पड़ रहा है। लेकिन प्रशासन एक बार फिर से हरकत में है। सुबह से लेकर देर रात तक जब प्रशासनिक अधिकारियों से बात होती है तो वो यही कहते नजर आते हैं ऑफ कैमरा की सुबह से लेकर देर रात तक जो तैयारियां हैं वो करनी पड़ रही हैं। रात में सो नहीं पा रहे हैं अधिकारी बेचारे, क्योंकि सुबह से लेकर देर रात तक उनको अधिकारियों का प्रोटोकॉल से लेकर सारे कार्यक्रमों को देखना पड़ रहा है।
जी, लगातार जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, जबकि आगामी जो तीसरे चरण का चुनाव है वो बीस फरवरी को होना है, इसको लेकर अभी तक कौन कौन से दिग्गज कानपुर देहात में आ चुके हैं?
बिल्कुल बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के सबसे दिग्गज नेता, विश्व के सबसे बड़े नेता माने जाने वाले नरेंद्र मोदी का दौरा भी कानपुर देहात में हुआ। इसके बाद योगी आदित्यनाथ आज आ रहे हैं। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का भी कल कानपुर देहात में दौरा था। एक बड़ी जनसभा को अखिलेश यादव ने भी संबोधित किया। इसके अलावा आज की बात करें तो आज उत्तर प्रदेश के पूर्व उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचेंगे, स्मृति ईरानी पहुंचेंगी, प्रदेश अध्यक्ष पहुंचेंगे। केशव प्रसाद मौर्य ने भी रसूलाबाद विधानसभा में एक बड़ी जनसभा को कल संबोधित किया हुआ था।
जी, जिस तरह से आप लगातार जनता के बीच जाकर उनके मुद्दों को समझ रहे हैं, उनकी बातों को पूछ रहे हैं, तो क्या लगता है कि कानपुर देहात की जनता को किसका साथ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है?
बिल्कुल बता दें चारों विधानसभा जो मुस्कान है वो अलग अलग है, क्योंकि अब की बार जो सीटों का बंटवारा हुआ है तो अन्य प्रत्याशी निर्दलीय कुछ खड़े हुए हैं, उनकी वजह से कई सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को हो सकता है कि हार का भी सामना करना पड़ जाए, क्योंकि चारों विधानसभाओं में अलग अलग दल के लोग हैं और अलग अलग सीटों का समीकरण भी है। सिकंदरा विधानसभा की अभी हमने आपको पहले
मतलब दो हज़ार सत्रह के मुकाबले ऐसा कहा जा सकता है कि दो हज़ार बाईस में हो सकता है भाजपा को कानपुर देहात से नुकसान का सामना करना पड़े।
बिल्कुल कह सकते हैं।
जी धन्यवाद इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपको बता दें कि लगातार तीसरे चरण का चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, भाजपा के दिग्गज भी अब अपनी पूरी ताकत झोंकते हुए नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में आज कानपुर देहात में भाजपा के दिग्गजों का जमावड़ा लगेगा। इस कड़ी में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह समेत केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और योगी आदित्यनाथ भी आज एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। सिर्फ यही नहीं, जबकि बीते कुछ दिनों से लगातार कई पार्टी के दिग्गज कानपुर देहात की जनता को साधने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ना चाह रहे हैं। जल्द ही यूपी में तीसरे चरण के चुनाव का प्रचार भी थम जाएगा, जिसको लेकर पार्टियां लगातार जनसंपर्क कर रही है, जनता के बीच जा रही है। कुशीनगर का नौरंगिया गांव, जहां पल भर पहले खुशी का माहौल था, वहां अब मातम पसरा है, चीखें हैं, बदहवास महिलाएं हैं। गांव के कुएं पर शादी की एक रस्म मौत लेकर आ गई। हंसते खेलते तीस लोग कुएं में समा गए। कैसे क्या हुआ ये किसी को समझ ही नहीं आया। ये हादसा उस वक्त हुआ जब हल्दी से जुड़ी एक रस्म के लिए औरतें व लड़कियां कुएं पर पहुंची थी। वहीं इस पूरे मामले पर सूबे के मुख्यमंत्री ने शोक जताते हुए अधिकारियों को राहत और बचाव कार्य के निर्देश दिए हैं, जबकि प्रशासन ने मृतकों के परिजनों के लिए चार चार लाख मुआवजे का भी ऐलान किया है। तो बीती रात कुशीनगर में ये दर्दनाक हादसा हुआ, जिसमें कुल तेरह लोगों की मौत की खबरें सामने आ रही हैं और लगातार प्रशासन द्वारा राहत और बचाव कार्य जारी किया गया है, जबकि प्रशासन की तरफ से मृतक परिजनों मृतक के परिजनों को चार चार लाख मुआवजा देने का भी ऐलान किया गया है। वहीं इस पूरे मामले पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत राष्ट्रपति ने भी ट्विटर के जरिए शोक व्यक्त किया है।
ये पूरा हादसा उस वक्त हुआ जब हल्दी की रस्म के लिए महिलाएं कुएं पर गई हुई थी और लगातार इस मामले में नेताओं के ट्वीट सामने आ रहे हैं और जबकि सूबे के मुख्यमंत्री ने भी अधिकारियों को राहत और बचाव कार्य के निर्देश दिए हैं। जब ये हादसा हुआ उस वक्त ये देर रात का हादसा है, किसी को कुछ नहीं समझ में आया कि क्या हुआ, कैसे हुआ, लेकिन इस हादसे का जब खुलासा हुआ, जब चीख पुकारे मची और जब राहत और बचाव कार्य चालू किया गया, उस दौरान ये तेरह लोगों की खबरें सामने आई और लगातार राहत और बचाव कार्य अभी भी जारी है। ये हादसा इतना दर्दनाक था कि उस दौरान मौजूद लोगों की लाशों को देखकर रूह कांप गई। ये पूरा मामला कुशीनगर के नौरंगिया गांव का बताया जा रहा है, जहां शादी की एक रस्म को अदा करने महिलाएं कुएं के पास गई हुई थी। ये हादसा उस वक्त हुआ जब हल्दी से जुड़ी एक रस्म के लिए औरतें व लड़कियां कुएं पर पहुंची थी। वहीं इस दौरान ये दर्दनाक हादसा हो गया, जिसको लेकर लगातार सूबे के अधिकारी और इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे संवाददाता विभांशु हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विभांशु, लगातार प्रशासन द्वारा राहत और बचाव कार्य चलाया जा रहा है, अभी तक क्या कुछ अपडेट है? क्या मौत के आंकड़े बढ़ने की खबर भी सामने आ रही है?
जी मुस्कान, अगर बात करें तो कुशीनगर के कुशीनगर जनपद के नेबुआ नौरंगिया थाना क्षेत्र के नौरंगिया गांव में कल एक शादी की हल्दी का रस्म चला था। तो जो हल्दी के कार्यक्रम होते उस गांव में कुएं के पास पूजा अर्चना चल रही थी और पूजा के साथ साथ ऐसी जो पारंपरिक संगीत चलते हैं और साथ ही साथ वहाँ महिलाएं नृत्य कर रही थी, डांस कर रही थी। इस और डांस देखने के लिए वहाँ कुछ लगभग बाईस की पच्चीस की संख्या में महिलाएं जो कुएं का वो होता स्लेब होता है, जो जाली होती है, उस पे खड़े होकर डांस देख रही थी और एक बैग जो है वो स्लैब टूटा और लगभग उसमें बाईस से पच्चीस लोग जा गिरे। जिसमें आपको बता दें कि कल रात नौ बजे की ये घटना है और जिसके बाद काफी अफरा तफरी देखने को मिला। जिसके बाद जो वहाँ का प्रशासन है और D M S P D M Rajalingam और जो एस पी है कुशीनगर के सचिन पटेल, वो भी जाते हैं, काबू में करने की हर भाषा प्रयास करते हैं और ग्रामीणों का साथ कहना कि एम्बुलेंस आने में देर हुई, दो घंटे लग गए, मगर उस दौरान पुलिस लगाकर जो घायल थे और जो शव थे उसको निकालने लगे बाहर। घायलों को एम्बुलेंस के द्वारा जब देर से एम्बुलेंस आती है तो उन्हें जिला अस्पताल भेजा जाता है और मिली जानकारी के मुताबिक अब तक लोगों की मृत्यु हो चुकी है और सभी महिलाएं हैं, लगभग ग्यारह महिलाएं हैं और दो छोटी बच्चियां हैं। जी
तो विभांशु, क्या लगता है कि अभी क्या मौतों के जो मरने का आंकड़ा है वो और बढ़ सकता है?
जी, अभी अगर बात की जाए तो लगभग नौ लोग जिला अस्पताल में एडमिट हैं, उनमें से कुछ लोगों की हालत नाजुक है और कुछ काफी हद तक पहले से ठीक है। और वहीं आपको बता दें कि जो है कल रात में मीडिया बाइट देते हुए जो डी एम है राजलिंगम, उनके द्वारा जो मृतक परिवार है उनको चार लाख रुपए का सहायता राशि देने की बात कही गई है। और वहीं इन सब चीजों को देखते हुए जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य समेत तमाम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत तमाम लोगों की संवेदना आ रही है। और इस पे विपक्ष से प्रियंका गांधी समेत तमाम नेताओं का ट्वीट के माध्यम से संवेदना दी जा रही है। जी, अब तक अगर बात की जाए तो तेरह लोग की मौत है और मिली जानकारी के अनुसार तेरह लोग अब तक की मृत्यु की खबर है और जो बाकी घायल है उनकी इलाज चल रही है। जी
तो इतने बड़े आंकड़ों में मौत होना ये कोई आम बात नहीं है विभांशु, तो इसमें लापरवाही किसकी निकल के सामने आ रही है कि इस लापरवाही की वजह क्या रही जो इतने साथ इतने सारे लोगों की मौत हो गई?
जी अगर बात करें तो जो ये जो नेबुआ नौरंगिया क्षेत्र पड़ता है ये बिहार सीमा पे है और काफी ग्रामीण क्षेत्र है, तो वहाँ किसी जिम्मेदारान को आकर इन सब चीजों की निगरानी रखनी चाहिए कि एक कुएं की स्लैब पे अगर बीस से पच्चीस लोग खड़े होते हैं तो नॉर्मल सी बात है वो टूट सकता है, खतरा हो सकता है। तो वहाँ जो लोग मौजूद थे उनकी भी इसमें काफी सतर्कता से खड़े रहना चाहिए और देखना चाहिए चीजों को और समझाना चाहिए। साथ ही साथ जो ग्रामीण है उनकी तरफ से बताया जा रहा है कि एम्बुलेंस की सुविधा काफी देर से हुई, जिसको लेकर नारेबाजी भी वहां पे हुई और काफी ग्रामीण में रोष भी दिखा, जिसको देखते हुए घटना को काबू में करने के लिए और विरोध को काबू में करने के लिए जो कुशीनगर के डी एम है राजलिंगम और जो एस पी है कप्तान है सचिन पटेल, वो मौके पे जाते हैं और पूरे मामले को रेस्क्यू करवाते हैं, ग्रामीणों को समझाते हैं, एम्बुलेंस से उनके जो घायल थे उनको जिला अस्पताल भेजते हैं कि उनका इलाज हो। और वहीं अगर बात करें तो ऐसी घटना कुछ दिन पहले कुशीनगर में भी हुई थी जिसमें तेरह बच्चों की मौत हुई थी। इस जो फाटक जो रेलवे फाटक होती है उसको फाटक ना होने की वजह से स्कूली बच्चों की बस ट्रेन से जा टकराई थी। वैसी ही घटना फिर एक बार कुशीनगर से देखने को मिल रही है।
धन्यवाद विभांशु इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपको बता दें कि बीती रात कुशीनगर में दर्दनाक हादसा हो गया जिसमें तीस लोग कुएं में समा गए। यह हादसा उस वक्त हुआ जब हल्दी से जुड़ी रस्म के लिए औरतें और लड़कियां कुएं पर पहुंची थी। वहीं कुएं का लिंटर गिरने से ये सारी महिलाएं और लड़कियां कुएं के अंदर जा गिरी, जिसके बाद सभी की मौत हो गई, जबकि अस्पताल में कुछ लोगों का इलाज भी किया जा रहा है। इन सभी में औरतें व महिलाएं ही शामिल थी।
फिलहाल के लिए इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।